Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 के फ्रेंड्स न्यू नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स UP Anganwadi vacancy 2024 online form से रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है ये आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जानकारी देखने को मिल जाएगी, या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर भी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं, आपको सारी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो ये वैकेंसीज हैं ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज जारी किए जाते हैं और डिस्ट्रिक्ट वाइज ही आप इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले अप्लाई करने से पहले एलिजिबिलिटी कंडीशंस को आप ज़रूर रीड आउट कर लें। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके सामने नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको देखिए डिटेल्स मिलेंगी जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर है आपके UP Anganwadi vacancy 2024 के डिटेल अलग अलग नोटिफिकेशन के बारे में। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के नेम दिए गए हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दी गई है, लास्ट डेट क्या है उस डिस्ट्रिक्ट के लिए वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा और उसके अलावा आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन के जो लिंक है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आपके अकॉर्डिंग आपको जो भी आवेदन करना है वो आप आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं इसकी लास्ट डेट से पहले। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का यहाँ पर जो है पीडीएफ ओपन होगा। यहाँ पर देखिए आपको परियोजना का नाम मिलेगा, ग्रामीण या शहरी किस एरिया में आपकी ये वैकेंसी है और कितने रिक्त पद यहाँ पर है वो आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। इसके लिए फ्रेंड्स यूपी आंगनवाड़ी भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट से आपको ये आवेदन करना है। केवल महिला अभ्यर्थी ही यहाँ पर पात्र होंगे आवेदन करने के लिए। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष यहाँ पर रखी गई है और संबंधित वार्ड या ग्राम सभा का स्थायी निवासी होना जरूरी है आवेदन करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे जो एज लिमिट है वो 18 से 35 साल रहेगी और ये फ्रेंड्स आपकी अलग-अलग जो नोटिफिकेशंस हैं वो अलग-अलग आपको जानकारी मिलती है आपके वार्ड के अकॉर्डिंग। तो आप जिस भी वार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस वार्ड की फ्रेंड्स जो नोटिफिकेशन है उसको आप पढ़ लें। इसमें फ्रेंड्स आपको देखिए कुछ नोटिफिकेशंस में आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसीज भी यहाँ पर देखने को मिलेंगी और अलग-अलग नोटिफिकेशन के लिए देखिए आपका जो अलग-अलग अप्लाई का डेट है तो आप इसमें जो है आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। आपको बस नोटिफिकेशन को रीड आउट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसमें आवेदन यहाँ पर करना होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आना है, आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देनी है आपका पूरा नाम। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर आपका पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है आपका फादर नेम और उसके बाद यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा फ्रेंड्स आपका डिस्ट्रिक्ट। तो आप यहाँ से आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, आपका मोबाइल नंबर आपको देना है। इसके बाद एक पासवर्ड क्रिएट करना है, आपका आधार कार्ड नंबर, आपकी मेल आईडी आप देंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और रजिस्टर कर लेंगे। आप फ्रेंड्स यहाँ पर जो पासवर्ड है वो आप क्रिएट कर सकते हैं जिसमें अपर केस हो, लोअर केस हो, नंबर हो और स्पेशल कैरेक्टर हो। अगर आपको सैंपल देखना है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपके सामने देखिए जो सैंपल है वो शो कर दिया है। इस तरह का पासवर्ड आपको यहाँ बनाना होगा जिसमें आपको अपर केस भी यूज़ करना है, स्मॉल लेटर्स भी यूज़ करने हैं, नंबर्स भी यूज़ करने हैं और स्पेशल कैरेक्टर भी आपको यूज़ करने हैं। तो कुछ इस तरह का पासवर्ड आप बनाएं और पासवर्ड बनाने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ से आप कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन जब कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद रजिस्ट्रेशन आपको लॉगिन करना होगा, जिसके लिए अपना मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और ये जो कैप्चा कोड है वो डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप ओल्ड यूज़र भी हैं तो भी आप यहाँ से रीसेट पासवर्ड अपना यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर या डैशबोर्ड पर लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर इस स्टेप में आपको फॉर्म को कंप्लीट करना है। सबसे पहले व्यक्तिगत विवरण है जो कि first step and second step में आप फिल करेंगे। आपकी शैक्षणिक योग्यता आपको देनी है, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा और लास्ट में फ्रेंड्स आपको इसे डिक्लेयर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले परियोजना का नाम सेलेक्ट करना है, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी परियोजना में आप आवेदन करना चाहते हैं, जहाँ के भी आप निवासी हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। शहरी क्षेत्र के हैं, ग्रामीण क्षेत्र के हैं, वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद ग्राम पंचायत आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आंगनवाड़ी केंद्र का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद है आवेदिका का नाम हिंदी में आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो फ्रेंड्स आपका जो जो भी नाम है वो आप यहाँ पर हिंदी में जो है टाइप कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो जानकारी है फर्दर जानकारी वो आपको प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद आप यहाँ पर आपका जो नाम है वो आप यहाँ पर इंग्लिश में टाइप करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स हो सकता है आपका जो नाम है वो हिंदी में अगर आपको टाइप करना नहीं आता है तो इसके लिए फ्रेंड्स आप गूगल ट्रांसलेट यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर अपना नाम जो है वो आप इंग्लिश में लिखिएगा और इसके बाद ये हिंदी में यहाँ पर आ जाएगा। और जब ये हिंदी में आ जाएगा इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे यहाँ पर जो है कॉपी कर सकते हैं। यहाँ से कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद उसे आप पेस्ट कर सकते हैं। अगर ये फिर भी सही नहीं आता है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है चेंजेस कर लें और उसके बाद फ्रेंड्स आपका नाम आप यहाँ पर दे सकते हैं। या फ्रेंड्स आप गूगल पर आप जाएंगे तो उससे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो गूगल हिंदी इनपुट टूल है वो फ्रेंड्स आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद अपना जो नाम है वो आप टाइप कर सकते हैं हिंदी में। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके नाम की एंट्री करने के बाद आपको आपका फादर नेम और आपका जो मदर नेम है वो आपको एंटर करना है। आपका फ्रेंड्स अगर आप मैरिड हैं तो आप अपने पति का नाम यहाँ पर दे सकती हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डीओबी देना है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ। तो आपके सामने जो ये कैलेंडर है इससे फ्रेंड्स आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स आपका जब एज क्राइटेरिया काउंट होकर आ जाएगा इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकती हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आएगा इसमें आपको आपकी कैटेगरी जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, ओबीसी है तो ओबीसी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस है तो वो आप सेलेक्ट कर पाएंगे। इसके बाद कोई उपश्रेणी है जैसे पीएच कैंडिडेट है या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित है तो आप सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपकी वर्तमान स्थिति का। तो आप यहाँ पर देखिए विधवा है, तलाकशुदा है या अन्य है, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकती हैं। इसके बाद आपका निवास प्रमाण पत्र जो है उसका क्रमांक आपको देना है और उसका जो आवेदन क्रमांक है वो आप देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका application number and certificate number दोनों ही आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने हैं। आपके सर्टिफिकेट पर दोनों ही जानकारी अवेलेबल होती है। ऐसे ही कास्ट सर्टिफिकेट पर भी आपका जो एप्लीकेशन नंबर है, सर्टिफिकेट नंबर है, दोनों ही आपके अवेलेबल होते हैं। अगर आपका आय प्रमाण पत्र उसकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आप बीपीएल श्रेणी में आते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे और उसके बाद ही नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन शैक्षणिक योग्यता का विवरण है। तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन की एंट्री करनी है। तो सबसे पहले आपका हाई स्कूल, तो आपने हाई स्कूल किस स्कूल से पास किया है, मैं आपको सिर्फ सैंपल या डेमो शो कर रहा हूँ, वो आपको देना है। इसके बाद आपके जो बोर्ड का नाम है वो आपको देना होगा। आपकी मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपने इसको कब पास किया है। इसके बाद पूर्णांक कितने हैं, मतलब कितने नंबर्स का आपका एग्जाम हुआ था, कितने नंबर्स आपने गेन किए और आपकी परसेंटेज कितनी है वो आपको देना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर अपलोड करना है इमेजेस में आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट और आपका हाई स्कूल का प्रमाण पत्र। ऐसे ही फ्रेंड्स इंटरमीडिएट आपने किस स्कूल से पास किया है, आपके बोर्ड का नाम क्या है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, टोटल नंबर्स आपके कितने हैं और उसके बाद इंटरमीडिएट की जो मार्कशीट और प्रमाण पत्र है, सर्टिफिकेट है, वो आप जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड करेंगे। अगर कोई हायर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप इन्हें ब्लैंक छोड़ें और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर दें। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड का। तो साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, जेपीजी फॉर्मेट में आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करना है और इसके लिए आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है और उसके बाद आपका फ्रेंड्स सिग्नेचर और फोटो आप यहाँ पर इंपोर्ट कर लेंगे और उसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आता है घोषणा का, कि आप यहाँ पर घोषणा करते हैं कि आपने जो भी जानकारी यहाँ पर फिल की है आवेदन पत्र में वो बिल्कुल सत्य है, सही है और फर्जी या असत्य पाए जाने पर आपका जो आवेदन है वो निरस्त किया जा सकता है। तो आप इसके लिए यहाँ पर इस डाटा को डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद आपके सामने आपका जो एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन है ये ओपन हो जाएगा और जो एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन है इसको आप ध्यान से चेक कर लें। अगर आपको लगता है किसी भी स्टेप में कोई गलती है तो आप पिछले ऑप्शन पर जाकर आप उस गलती को सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है किसी भी स्टेप में तो आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका देखिए जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा और इसके बाद आप चाहें तो लॉगिन करके दोबारा से जानकारी को चेक कर सकते हैं या अपने प्रिंट आउट को आप निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फीस आपकी नहीं है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो फॉर्म है उसकी जो अप्लाई की प्रोसेस है वो आपकी कंप्लीट हो जाती है और फॉर्म की अप्लाई प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और आपका प्रिंट आउट जो है वो सेव भी आप करके अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर यूपी आंगनवाड़ी की जो ये वैकेंसी है उससे रिलेटेड मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है। जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को जो है चेकआउट कर सकते हैं और आप एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी फीस, कोई भी एग्जाम नहीं है, बारहवीं पास ये वैकेंसी है। बस आपको ध्यान क्या रखना है, जिस भी आप आपके जो वार्ड में रहते हैं, आपके फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, वहाँ की जो नंबर ऑफ पोस्ट है और उसकी जो लास्ट डेट है वो आप ध्यान से देख लें और नोटिफिकेशन को भी चेक कर लें अप्लाई करने से पहले, उसके बाद ही आप फ्रेंड्स इसमें आवेदन करें। आपको बस करना क्या है, आपको डाउनलोड नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है, आपके सामने जो नोटिफिकेशन है वो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आता है कि कौन कौन एप्लीकेबल है, तो सिर्फ यहाँ पर उस क्षेत्र के, उस एरिया के जो कैंडिडेट हैं जो कि फ्रेंड्स वहाँ पर आते हैं, निवास है वहाँ पर, जिनका डॉक्यूमेंट्स हैं, वही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जैसे महोबा शहर है, इसमें फ्रेंड्स शहरी क्षेत्र में वैकेंसीज हैं, बाकी में ग्रामीण है। तो अगर आप फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका जिला कार्यक्रम है महोबा का, इसमें फ्रेंड्स अगर आप आवेदन करना चाहते हैं महोबा शहर में, तो आपको शहरी में आपकी जो वैकेंसीज है वो आप आवेदन कर पाएंगे और ग्रामीण क्षेत्र के जो कैंडिडेट है वो इस परियोजना के अंतर्गत आवेदन कर पाएंगे। क्योंकि जब आप फॉर्म को फिल करते हैं तो परियोजना का नाम आपसे पूछता है, ग्रामीण या शहरी भी पूछता है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको फ्रेंड जो वैकेंसीज है वो देखने को मिलती हैं। तो अप्लाई करने से पहले ये चेक जरूर कर लें कि जो वैकेंसी है वो आपकी कैसी है। तो ये फ्रेंड जानकारी आपको मैंने यहाँ प्रोवाइड कर दी है। उस वार्ड या ग्राम सभा का स्थायी निवासी अगर आप हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स किन किन कैंडिडेट को यहाँ पर वरीयता मिलेगी वो भी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो मैंने कोशिश की है फ्रेंड्स आपको जो जानकारी है वो प्रोवाइड करने की। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं, या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर भी आप इस जानकारी को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.